हे आ हे आए आ हे आए ओ हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग? आशा करता हूँ सब बढ़िया हो। मेरा नाम है विकास और मेरे चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही खूबसूरत गाने का गिटार लेसन लेके आया हूँ, जिस गाने का नाम है कुछ तो है जो नींद आए कम, कुछ तो है जो आंखें हैं नम। बहुत ही खूबसूरत गाना है। इस गाने को गाया है Armaan Malik जी ने और इस गाने का म्यूजिक डायरेक्टर है अमाल मलिक और इस गाने का लिरिसिस्ट मतलब जिसने इस गाने को लिखा है उसका नाम है मनोज मुंताशिर जी। और इस गाने को जिस मूवी पे इस्तेमाल किया गया था उस मूवी का नाम है do lafzon ki kahani. बहुत ही खूबसूरत गाना है। आप लोगों को मैं पूरा गाना सिखाऊंगा, शुरू से अंत तक वीडियो को ज़रूर देखना। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं, मतलब मेरे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपके मोबाइल स्क्रीन पे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको प्रेस कर लीजिए और पास में जो नोटिफिकेशन बेल आएगा उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर चूज़ करना। इससे क्या होगा, मेरे आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा। तो चलिए मैं टाइम वेस्ट ना करते हुए आप लोगों को लेसन सिखा देता हूँ। इस गाने में बेसिकली 5 कॉर्ड्स यूज हुआ है। तो पहला कॉर्ड है ई माइनर, दूसरा कॉर्ड डी मेजर, तीसरा कॉर्ड ए माइनर, चौथा chord C major and last chord fifth chord है जी मेजर। मैं कॉर्ड्स को और एक बार रिपीट कर देता हूँ कौन सा कौन सा कॉर्ड यूज हुआ है। पहला कॉर्ड ई माइनर, दूसरा कॉर्ड डी मेजर, तीसरा कॉर्ड ए माइनर, चौथा कॉर्ड सी मेजर, पांचवा chord G major. Got it? जो स्ट्रमिंग पैटर्न इस गाने में हम लोग यूज करेंगे एक रैंडम स्ट्रमिंग पैटर्न है, 3 काउंट पे है, बहुत ही सिंपल है, थोड़ा ट्रिकी है, आप लोग देख लीजिए ध्यानपूर्वक। कैसा आएगा, क्या कर रहा हूं मैं, ध्यान से देखिए। Down then hold then down then hold then down up down up, इतना तक ही है strumming pattern. Down hold down hold down up down hold down hold down up, स्लो करके दिखाता हूँ। डाउन then छोटा सा डाउन, then down, then छोटा सा down, then down up, down up. जो मैं छोटा सा डाउन बोल रहा हूँ उसको होल्ड कहते हैं, मतलब रुकना। पहला डाउन कंप्लीट, उसके बाद छोटा सा डाउन मतलब ऊपर का बेस स्ट्रिंग जो चार है उस बेस स्ट्रिंग पे थोड़ा सा स्ट्राइक, उसके बाद then again पूरा डाउन, then थोड़ा सा strike, then down up, down up. मैं एक बार आपको कोरस जैसे मैं आपको गाया था पिछले, उसी तरह आपको दिखा देता हूँ कॉर्ड्स के साथ कैसे आपको प्ले करना है और गाने को कैसे प्ले करना है। ऐसा आएगा, हे आ हे आए आ हे आए ओ ए। तो आशा करता हूँ आप लोगों को स्ट्रमिंग पैटर्न समझ में आ गया होगा। तो मैं आप लोगों को पूरा गाना एक्सप्लेन करूंगा, लाइन टू लाइन एक्सप्लेन करूंगा। तो अगर आप गिटार पकड़ के बैठे हैं तो गिटार को साइड में रख दीजिए और एक कॉपी और नोटबुक लेके बैठ जाइए। मैं जैसे जैसे गाने को एक्सप्लेन करूंगा आप लोग उसी तरह इस खाते पे, उस नोटबुक पे लिखते जाना। तो चलिए, पहला जो लाइन आता है ऐसा आएगा, आहटे ई माइनर, कैसी है आहटे, डी मेजर, सुनता हूँ आजकल, ए माइनर, ए दिल बता, डी मेजर। उसके बाद दूसरा लाइन, दस्तके, ई माइनर, देती है दस्तके, डी मेजर, क्यों अजनबी से पल, ए माइनर, ए दिल बता, डी मेजर। उसके बाद हमारा कोरस आएगा इस तरह, kuch to hai जो, ई माइनर, नींद आए कम, ए माइनर, then kuch to hai जो, डी मेजर, आंखें हैं नम, जी मेजर। उसके बाद kuch to hai जो, सी मेजर, तू कह दे तो, ए माइनर। उसके बाद हंसते हंसते, डी मेजर, मर जाए हम, जी मेजर। उसके बाद हमारा एक हमिंग जैसा आएगा जो आपको पहले ही मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। ऐसा आएगा, हे आ हे आए आ आए ओ तो मैं आपको इसको डिटेल में बताता हूं कैसे आएगा। पहला ऐसा आएगा, हे ई माइनर, हा ए माइनर, उसके बाद हे आए डी मेजर, आ जी मेजर, उसके बाद हे आए सी मेजर, हो ए माइनर, उसके बाद D major, A G major. मतलब इस प्रोग्रेशन पे चलेगा E minor, A minor, D major, G major, C major, A minor, D major and G major. पूरा हमिंग इसी प्रोग्रेशन पे चलेगा। आप लोग नोट कर रहे हैं ना? आशा करता हूं आप लोग नोट कर रहे हैं। तो हमारा जो पहला वर्स आता है ऐसा आएगा, मुझसे ज्यादा ई माइनर, मेरे जैसा सी मेजर, कोई है तो है ए माइनर, तू डी मेजर, उसके बाद फिर ना जाने ई माइनर, दिल मेरा क्यों सी मेजर, तुझको ना दे ए माइनर, सुकून डी मेजर, उसके बाद फिर से कोरस आएगा एक ही प्रोग्रेशन पे, kuch to hai जो ई माइनर, दिल घबराए ए माइनर, kuch to hai जो डी मेजर, सांस न आए जी मेजर, उसके बाद kuch to hai जो सी मेजर, हम होठों से ए माइनर, कहते कहते डी मेजर, कह ना पाए जी मेजर, उसके बाद फिर से हमारा हमिंग आएगा, हे आ हे आए आ हे आए हो हे। Got it? उसी तरह आएगा जैसा पहला हमिंग आया था उसी प्रोग्रेशन पे आ रहा है। उसके बाद हमारा जो दूसरा वर्स आएगा इस प्रकार आएगा, जो हमारे ई माइनर दरमिया है सी मेजर, इसको हम क्या ए माइनर कहें डी मेजर, उसके बाद इश्क क्या है, ई माइनर, एक लहर है, सी मेजर, आओ इसमें, ए माइनर, बहे, डी मेजर। उसके बाद हमारा कोरस आएगा, कुछ तो है जो, ई माइनर, हम है खोए, ए माइनर, कुछ तो है जो, डी मेजर, तुम ना सोए, जी मेजर। उसके बाद कुछ तो है जो, सी मेजर, हम दोनों यूं, ए माइनर। उसके बाद हंसते हंसते, डी मेजर, इतना रोए, जी मेजर। उसके बाद फिर से हमिंग, हे आ हे आए आ हे आए हो ए। तो ऐसे करके दोस्तों पूरा गाना खत्म हो गया। मैं आप लोगों को पहला वर्स, दूसरा वर्स, पूरा गाना आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। इसके बाद भी अगर आप लोगों को लेसन समझ नहीं आया तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखना और एक नोटबुक पे नोट डाउन कर लेना। मैं जैसे जैसे आपको कॉर्ड्स बताया, जिस लाइन पे, जिस जगह पर जिस कॉर्ड्स का इस्तेमाल हो रहा है, उस तरीके से आपको इस गाने को कंप्लीट प्ले करना है। आशा करता हूं आपको लेसन समझ में आ गया है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मैं हर रोज आप लोगों के लिए ऐसे गिटार लेसन लाता रहूंगा। दिन में एक या दो वीडियो मैं ज़रूर अपलोड करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो नोटिफिकेशन बेल है उसको प्रेस करके रख दीजिए। इससे क्या होगा, मेरे आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा। अगर आप लोगों में से कोई सोच रहा है कि नया गिटार खरीदना है ऑनलाइन से, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर चले जाइए। उधर मैंने 2000 से 25-30 हज़ार तक के गिटार का लिंक प्रोवाइड करा दिया है, आप लोग जाके चेक कर लीजिए। अगर आपको पसंद आया तो ज़रूर गिटार परचेस कीजिए। अगर गिटार है आपके पास, गिटार रिलेटेड जो कुछ सामान हमको लगता है, guitar plectrum, guitar strings, guitar capo, guitar tuner, guitar को रखने के लिए बैग, गिटार के फ्रेट बोर्ड को क्लीन करने के लिए ऑयल, जो कुछ भी लगता है गिटार रिलेटेड, सबका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है। आप लोग जाइए चेक कर लीजिए। अगर आपको कुछ मंगवाना है, कुछ परचेस करना है तो लिंक पे जाके आप लोग परचेस कर सकते हैं। इससे क्या होगा, मेरे को थोड़ा सा जो प्रोडक्ट आप लोग परचेस करेंगे उसका थोड़ा सा कमीशन मेरे को मिल जाएगा। इससे क्या होगा, मैं बेहतर वीडियोस बना पाऊंगा। मेरे पास जो जो गैजेट्स नहीं है फिलहाल, मैं एक मोबाइल से शूट कर रहा हूँ, मेरे पास एक बोया का माइक्रोफोन है, आप लोग देख सकते हैं, इधर मैंने चिपका के रखा है।
इस माइक्रोफोन से और एक छोटा सा मोबाइल ट्राइपॉड से मैंने पूरा वीडियो शूट कर रहा हूँ। आप लोगों को पता है, आप लोगों के पास ये सब साधन होगा नहीं होगा मेरे को पता नहीं, लेकिन बहुत ही कम खर्चे में आप लोग एक यूट्यूब का वीडियो बना सकते हैं। एक मोबाइल चाहिए, स्मार्टफोन कोई भी, 10,000 20,000 कुछ भी है आपके पास। एक ट्राइपॉड चाहिए आपको 350-400 का, और एक अच्छा माइक्रोफोन चाहिए जिससे मेरा वॉइस आपको स्पष्ट सुनाई दे। तो ये बोया का M1 mic है, इसका प्राइस 850 से 900 रुपये का पड़ा था मेरे को। ये तीनों सामान और एक गिटार, इससे मेरा गिटार वीडियो शूट हो जाता है। तो आप लोगों को अगर ये प्रोडक्ट खरीदना है, इस गिटार को, इस बोया माइक को, इस ट्राइपॉड को और जिस मोबाइल से मैं गिटार वीडियो शूट कर रहा हूँ, उन सब का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया है। आप लोग जाके एक बार चेक कर लीजिए और चाहे तो उसको भी आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कुछ पूछना है मेरे को या किसी भी गाने का रिक्वेस्ट करना है आपको तो वीडियो के कमेंट बॉक्स पे आके ज़रूर कमेंट करके बताइए। मैं प्रयास करूंगा जल्द से जल्द आपके कमेंट का रिप्लाई दे सकूं और आप लोग जो गाने का रिक्वेस्ट करेंगे गिटार लेसन के लिए, मैं उस गिटार लेसन को जल्द से जल्द अपलोड करने की कोशिश करूँगा यूट्यूब पर। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं कोई अगले नए लेसन पे, तब तक गिटार सीखते रहिए, गिटार बजाते रहिए। This is bachelor Bikash signing off. आहटे कैसी है आहटे, सुनता हूँ आजकल ऐ दिल बता, दस्तके देती है दस्तके, क्यों अजनबी से पल ऐ दिल बता। कुछ तो है जो नींद आए कम, कुछ तो है जो आंखें हैं नम, कुछ तो है जो तू कह दे तो हंसते हंसते मर जाए हम। आ हे आए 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 ओ Thanks for watching guys. This is Bachelor Bikash again signing off.